सो हेलो एवरीवन, सभी को हाय, नमस्ते, प्रणाम। तो ये जो लेक्चर है, this is the third lecture on Postmodernism. Postmodernism पे मैं पहले दो लेक्चर्स बना चुका हूं। पहला लेक्चर है जिसमें मैंने Postmodernism, मॉडर्निज्म और मॉडर्न क्या है ये सब समझाया है फर्स्ट लेक्चर में। सेकंड लेक्चर में मैंने, अ, लियोटार्ड, फ्रैंकोइस लियोटार्ड की बुक्स, उसकी Terms अच्छे से समझाई है। This is the third lecture on Postmodernism. मैंने प्लेलिस्ट बनाई है, अगर आप ये लेक्चर पहले देख रहे हो तो पहले वो दो लेक्चर जरूर देख लेना, ठीक है। Jean Baudrillard, कई लोग इसे बॉर्डुआर बोलते हैं, कई बॉड्रिलार्ड पढ़ते हैं। अब हम तो अंग्रेज और जो इंडियंस है वो बॉड्रिलार्ड ही पढ़ेंगे। अब जो फ्रेंच इसकी है कुछ अजीब सा ही बोल रहे हैं, वो मुझे समझ नहीं आया, बॉर्डुआर कुछ ऐसे अजीब सा बोल रहे हैं, ठीक है। तो ये जो बंदा था, he was born in 1929 and he died recently in 2007। Recently तो क्या 14 साल हो गए आज के हिसाब से, पर फिर भी, भी हम कह सकते हैं कि हमारा कंटेम्प्रेरी था, तब तक हमारा जन्म तो हो ही चुका था, है ना। तो Jean Baudrillard, आज मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा ये कौन बंदा था। ये फ्रेंच था and he was a sociologist भी था, कल्चरल थियरिस्ट भी था, और ये बंदा फिलोसोफर भी था, और साथ में he was also a photographer. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, फोटोग्राफर था, इसीलिए इसका कंट्रीब्यूशन जो है वो मीडिया में, टेक्नोलॉजिकल कम्युनिकेशन में और कल्चर स्टडीज में भी इसका नाम आता है, ठीक है। तो इसने कल्चर की बात की, कुछ सिंबल, रियलिटी, सोसाइटी, इन सारी चीजों की इसने बात की, कंज्यूमरिज्म वगैरह वगैरह, ठीक है। लेकिन आज मैं आपको इसकी दो तीन Terms, जो मेन Terms है, जो आपने कई बार सुनी भी होगी, वो समझाऊंगा और इसके कुछ Works बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको मैं इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क बताता हूं, Simulacra and Simulation, S I M U L A C R A and Simulation, S I M U L A T I O N। ये दोनों आपस में इंटर रिलेटेड है, 1981 में आया है ये, ठीक है। नेक्स्ट वर्क इसका आया है अमेरिका 1986 में, 1986, ठीक है। नेक्स्ट इसका वर्क है जो एक बार नेट में पूछा भी जा चुका है, the Gulf War, Gulf War did not take place 1991 में। अभी मैं बताऊंगा क्यों वॉर क्यों नहीं हुआ, ये क्यों मना कर रहा है इस चीज के लिए ये, ठीक है। चलो बता ही देता हूं साथ साथ, बाद में भूल जाऊंगा। The Gulf War did not take place, क्योंकि ये जो बंदा था इसने कहा कि टेक्नोलॉजी आज के जमाने में इतनी हो गई है, हर चीज में हाइपर रियलिटी ऐसी है कि पता नहीं लगता असली क्या है और नकली क्या है। और जो कि ये गल्फ वॉर हुआ था ये तो सारा ऊपर ड्रोन के हमले और आपस में जो टेक्नोलॉजी के एटॉमिक बॉम्ब्स है वो सारी चीजों से हुआ, इंसानी वॉर तो अब खत्म ही हो चुका है। तो उस बिहाफ पे इसने कहा था कि गल्फ वॉर तो हुआ ही नहीं, इंसान तो लड़े ही नहीं। आज के टाइम पे भी अगर न्यूक्लियर वॉर होता है, क्योंकि इंडिया पाकिस्तान का बहुत चलता है आपस में, तो अगर मान लो ये वॉर हो जाता है, और ये वॉर सिंपल नहीं होने वाला है, न्यूक्लियर वॉर होने वाला है, ऐसा न्यूक्लियर वॉर होगा कि सब बर्बाद हो जाएंगे, आधी दुनिया तबाह हो जाएगी और आने वाले पचास साल के पचास साल पीछे चले जाएगी हमारी दुनिया।
उसी तरह से हम कह सकते हैं कि इंसान की लड़ाई तो अब रही नहीं है, इंसान की लड़ाई होती तो नुकसान इतना नहीं होता, लेकिन अब इंसान की लड़ाई नहीं है, अब वेपन्स की लड़ाई है, अब टेक्नोलॉजी की लड़ाई है, ठीक है। तो इसीलिए इसने कहा था the Gulf War did not take place. इसने एक और वर्क लिखा है, mirror of production, mirror of production, ये आया है 1973 में, ठीक है। Simulacra Simulation में मैं समझाऊंगा क्या है। ये वर्क हो गया Gulf War did not take place, इसका ईयर याद रख लेना सभी का। मिरर ऑफ प्रोडक्शन, एक वर्क, दो तीन works और बताता हूं मैं। The system of object, objects, the system of objects 1968, ठीक है। एक और वर्क है, थोड़ा सा लंबा नाम है, मैं इसको बीच, बीच में लिख देता हूं, यहाँ पे अमेरिका मिटा देता हूं। For a, for a critique, C R I T I Q U E, critic नहीं है, क्रिटिक है, ठीक है। क्रिटिक होता है वो इंसान जो लिखता है, किसी को क्रिटिसाइज करता है। क्रिटिक होता है वो वर्क जो उसने लिखा हो, उसको उसे क्रिटिक कहते हैं। For a critique of political economy of the sign 1972। एक लास्ट वर्क आपको बता रहा हूं, the consumer society, the consumer society 1970। I hope आप लोगों को ये समझ आ रहा होगा। <clears throat> अगर नहीं आ रहा है तो मैं जो कह रहा हूं मेरे बोलने से आप लिख सकते हो कंज्यूमर सोसाइटी, क्योंकि मेरा मार्कर भी खत्म होने वाला है और है नहीं अभी नया मार्कर, क्योंकि मैं गांव में हूं, यहाँ पे दुकान जो है वहां पे ये नहीं मिलेगा, ये शहर में ही मिलेगा और शहर में दो तीन दिन बाद जाऊंगा, तो उसके लिए माफी चाहता हूँ। For a critique of political, for a critique of the, of के बाद द है यहाँ, for a critique of the political economy of the sign 1972, the consumer society 1970, ठीक है। The Gulf War did not take place 91, mirror of production 1973, the system of objects 1968, Simulacra and Simulation 1981। अब मैं इसकी आपको इस, इसका मेन बीच में ये भी था कि इसने एक टर्म है global village. He says that this world is not a global village anymore. Global village Marshall McLuhan की टर्म है, वो मैं कल्चर स्टडीज में पढ़ाऊंगा आपको, क्योंकि ये बंदा भी कहीं ना कहीं कल्चर स्टडीज में आता है, है ना। तो ये तो हमने यहाँ कवर कर लिया, तो कल्चर स्टडीज में मैं इसे नहीं कवर करूंगा। तो जो वो कहता है मार्शल मैकलुहन कि ग्लोबल विलेज है। अब ग्लोबल विलेज कहाँ रहा है? ये कहता है कि अब तो छोटी सी चीज से भी इतना फर्क पड़ सकता है कि पूरी जिंदगी तबाह हो जाए, क्योंकि इतनी इतनी टेक्नोलॉजीज आ गई हमारे पास, छोटी से छोटी चीजें आ गई है जो कि बड़े से बड़ा धमाका कर सकती है, छोटे पैक और बड़े धमाके बहुत है हमारी दुनिया में। तो ये वो कहता है कि ग्लोबल विलेज नहीं रहा है। इसका एक ये था कि ही फोकस्ड ऑन कंज्यूमरिज्म, कि अब कार्ल मार्क्स कहता है कि जो प्रोडक्शन है, प्रोडक्शन की वजह से जो है हमारी एक सोसाइटी है वो कैपिटल सोसाइटी बनती है। लेकिन इसका ये मानना था कि प्रोडक्शन की वजह से नहीं, कंजम्पशन की वजह से एक मार्केट जो है वो इकोनॉमी, कैपिटल सोसाइटी बनती है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इसके बारे में मैंने आपको बताया। अब मेन चीज जो हमारे लिए थी वो थे इसके Works और इसकी Terms, बस इससे ज्यादा आपने डीप नहीं जाना है, ठीक है। हमारे नेट में इतना ही काम आने वाला है। अब मैं आपको इसकी तीन Terms समझाऊंगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत मजेदार भी है, और हम काफी रिलेट कर सकते हैं क्योंकि हम तो आज के बच्चे हैं ना, नए बच्चे, नई पीढ़ी। तो इस पीढ़ी के लिए इसने कुछ दिया है। सबसे पहले है Simulation, Simulation, फिर है Simulacra, फिर है Hyperreality. Hyperreality इसका बहुत फेमस है, ठीक है। अब सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये Simulation क्या है। Simulation होता है एक प्रोसेस जिसमें हम रियलिटी की कॉपी करते हैं। एक ये प्रोसेस होता है, मतलब कि this is a kind of action, we are doing an action, we are copying something, we are imitating something, right. So that action is simulation when we are process, process of imitation कह सकते हैं, ठीक है। अब Simulacra क्या है? Simulacra है वो कॉपी, वो प्रोडक्ट, वो ऑब्जेक्ट जो कि हमने कॉपी किया है, ठीक है। कॉपी, कॉपी कह सकते हैं हम किसी चीज की कॉपी। अभी मैं इसके एग्जांपल भी दूंगा, है ना। तो अब फॉर एग्जांपल मैंने क्या किया, मैं गया, मैंने दूसरों को देखा कि हाँ इसका जूता मुझे पसंद आ गया, I love, I like the shoe of a person and I went to the shop and I asked for the same shoe, ठीक है। तो मैंने शूज लिया, ठीक है। एक ये Simulation हो गया, प्रोसेस ऑफ इमिटेशन, मैंने नकल की कि हाँ मुझे भी ऐसा ही जूता चाहिए, मुझे बड़ा पसंद आया, ठीक है। उसके बाद ये जो Simulacra, Simulacra क्या है, जब मैं घर आता हूं और वो जो कॉपी है, जो मैंने कॉपी की है, वो चीज इमिटेट की है, ठीक है, उसकी मैंने फोटो ले ली, ठीक है, वो मेरा एक Simulacra बन गया, ठीक है। लास्ट में क्या होता है, hyper, Hyperreality. Hyperreality क्या चीज है, distinction, distinction between reality and the representation, representation of reality. एक तो हो गई रियलिटी, ठीक है, और दूसरी हो गई हमारी रिप्रेजेंटेशन ऑफ रियलिटी। रियलिटी बहुत बार ऐसा होता है कि रियलिटी कुछ और है, लेकिन जो उसकी रिप्रेजेंटेशन है वो कुछ अलग है। ऐसा भी होता है, ये Simulation में एक चीज है कि Simulation और Simulacra में ये चीज है कि कई बार हम ऐसी चीजों की कॉपी करते हैं जिसका ओरिजिनल खत्म हो गया। मान लो कोई इंसान है, वो मर गया, लेकिन उसकी पिक्चर दीवार पर टंगी है, ओरिजिन ओरिजिनल खत्म है, ओरिजिनल मर चुका है, लेकिन उसकी कॉपी आज भी है। तो यही मैंने आपको बताया था कि Postmodernism क्या चीज है। पोस्ट Postmodernism में टेक्नोलॉजीज बहुत आ गई थी, उन्हीं टेक्नोलॉजी से ये इंसान बहुत तंग आ चुका है कि सब कुछ नकली हो गया है। आज हम छोटा भीम देखते हैं, क्या छोटा भीम असली में एग्जिस्ट करता है? नहीं। मिकी माउस असली में एग्जिस्ट करता है? नहीं। तो हमारे पास क्या है उसका? सिर्फ एक हाइपर रियलिटी है, वो असली रियलिटी नहीं है, रियलिटी नहीं है, वो एक हाइपर रियलिटी है, ठीक है। और कई हाइपर रियलिटीज जो है वो रियलिटी से भी अच्छी है। हम, मैं आज यहां हूं, अभी मैं कितना बेवकूफ सा लग रहा हूं, आपने मेरा थंबनेल देखना, थंबनेल में, थंबनेल में मैं कितना क्लास लग रहा हूं कि वाह कितना मस्त बंदा है, मॉडल होगा एक नंबर का, है ना। तो वो क्या है? वो हाइपर रियलिटी है। मैंने अपनी पिक्चर ली है, मैंने उसको एडिट किया है, मैंने बढ़िया कैमरा यूज किया है, मैंने बढ़िया कपड़े यूज किए, ठीक है। मेरी पिक्चर मुझसे कहीं ज्यादा बेहतर है, वो है हाइपर रियलिटी की मेरी रिप्रेजेंटेशन ऑफ रियलिटी जो है वो कहीं ज्यादा अच्छी है और रियलिटी कुछ और है, ठीक है। आजकल स्नैपचैट पे लड़कियां फोटोज खींचती है, लड़के भी कई फोटोज खींचते हैं, तो उसमें कितने सारे फिल्टर्स है, but that is not reality, that is hyper reality, ठीक है। आप असली थोड़ी ना हो, वो तो फिल्टर लगा है उसमें आप सुंदर दिख गए, असली में आप कितने गंदे हो आपको पता है जब आप वीडियो कॉल करते हो किसी से, ठीक है। तो Simulation और Simulacra यही चीज है। Simulation और Simulacra आप कह सकते हो कि एक ही चीज है, भाई बहन है दोनों, है ना, या फिर बहन बहन है, बस ये थोड़ा सा इसमें डिग्री में फर्क है, इनके फंक्शन में फर्क है। Simulation हो गया जो आप एक प्रोसेस है जिस प्रोसेस में हो, आप ओरिजिनल की कॉपी करते हो, ठीक है, और Simulacra जो है वही उस चीज की वो कॉपी है, ठीक है। और इसमें हम ओरिजिन ओरिजिनल को खो बैठते हैं। Hyperreality भी वही चीज है कि distinction between reality and the representation of reality. Hyperreality simple सी बात यही है कि रियलिटी की जो कॉपी है वो है, ठीक है। तो Simulation और Simulacra जो है इसने, ये तो इसकी बुक थी जो मैंने आपको सबसे पहले बताई है ना, Simulation 1981 में जो आई है, और Hyperreality इसकी अलग से एक टर्म है, ठीक है। तो ये आपस में काफी कनेक्टेड है। मैंने आपको Hyperreality अच्छे से समझा दिया क्या चीज है, ठीक है, और ये चीजें भी समझा दी। तो आ, आज के लिए तो इसमें इतना ही है फिलहाल, बाकी तो मुझे लगता नहीं कि मैंने कुछ छोड़ा होगा। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, Dana Multitasker के नाम से ही मेरा नाम है, वहाँ मैं बहुत अच्छी अच्छी पिक्चर्स और वीडियोस पोस्ट कर सकता हूँ। आपको स्टॉक करके बड़ा अच्छा लगेगा, दिन रात आराम से कट जाएगा आपका, पर पढ़ाई से ध्यान हट जाएगा आपका। तो अगर आपको लगता है कि मेरे लेक्चर्स अच्छे हैं, आपको समझ आ रहे हैं, तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, सब्सक्राइब करो, कोई बात नहीं, ठीक है। नहीं भी आपका मन करे तो आप लेक्चर्स का मजा लो और अपने ज़िंदगी में कामयाब हो जाओ, ठीक है, यही हमारे लिए बहुत है। तो हाँ, एक चीज़ और थी इसमें कि ये इन्हीं चीज़ों की बात करता है, साइन, सिंबल्स एंड सोसाइटी, साइंस, सिंबल्स और सोसाइटी की बात करता है। ये कौन सी बुक में? Simulation एंड Simulacra में, ठीक है। क्योंकि ये कहता है कि हमारा जो वर्ल्ड है सिंबॉलिकल वर्ल्ड बन चुका है पूरा, जो सिंबॉलिकल कल्चर है ना, हमारा एक कल्चर जो है वो सिंबॉलिक, सिंबॉलिकल बन चुका है, क्योंकि उसमें कुछ भी असली नहीं रहा, सब कुछ मतलब नकली है। अब आजकल हम फोन, आजकल तो देखो ना सब कुछ फोन है, जब से तो लॉकडाउन हुआ तब से तो फोन पे ही सब कुछ हो गया, ठीक है। तो एक Hyperreality में हम जी रहे हैं, हमने एक अपना वर्चुअल वर्ल्ड बना लिया है फोन पे, इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, ट्विटर है, स्नैपचैट है। हमें काम हमारा खुद का पूरा होता नहीं, उससे पहले लोगों तक पहुंच जाना चाहिए वो, ठीक है। तो हमारी ये टेंडेंसी, खाना बाद में खाएंगे, पहले उसकी पिक्चर पोस्ट कर देंगे, उसको स्टोरी में डाल देंगे। हमने एक अपना वर्चुअल वर्ल्ड तैयार किया है कि हाँ हमने ये पिक्चर पोस्ट करनी है, इस पर रिप्लाई आएंगे, तब जाके हमारा पेट भरता है। मतलब पहले दिल भरता है हमारा, अच्छा दिल यहाँ होता है, दिल भरता है, फिर दिमाग भरता है, फिर हमारा, फिर हम उसके बाद अपना पेट भरते हैं, ठीक है। तो आजकल दिल और दिमाग का मेरा तालमेल ना खराब सा हो गया है। मेरे दिल और दिमाग को इतना झकझोर करके रख दिया है ना इन लोगों ने। कई लोग जो जिंदगी में आते हैं और फिर दिल और दिमाग को झकझोर करके चले जाते हैं ना, तो पता ही नहीं रहता दिल कहाँ है दिमाग कहाँ है, दिल कौन सा है दिमाग कौन सा है। खैर मैंने जो पढ़ाना था मैं पढ़ा दिया, अब तो मैं सिर्फ मनोरंजन कर रहा हूँ, है ना। तो ठीक है फिर, है ना, खुश रहो, आबाद रहो, किसी की जान तो किसी की फरियाद रहो। ऐसा ही होता है क्योंकि सब लोग एक दूसरे के पीछे पड़े हुए हैं ना, तो उसके लिए तो, अ, उसकी जान कोई और है लेकिन वो आपकी फरियाद है। तो मैं आपकी यही दुआ करूंगा कि जो आपकी फरियाद है उसकी आप जान बन जाओ, है ना, तो जिंदगी जीने का मजा आ जाएगा। ठीक है फिर, बाय, टेक केयर।